चलिए कोशन नुमर फाइब देखते हैं, कहारें कि find the probability distribution of a number of success in two tosses of a die where success is defined, जब दो डाई को आपने थ्रो किया है, तो हमको बता है कि इसके 36 outcomes होगे, और वो 36 outcomes मैंने पहले से ही लिख दी है, वट, इस कोशन को मैं दो तरीके से बताऊंगा, क्या, एक तो यह बेसिक तरीका क्या होगा, दिमाग में कोशन है कि सर, यहां तो चलो, टू डाई ते, तो आपने 36 outcomes लिख दी पाई, तो इतने सारे outcome हम लोग कैसे लिख दे, तो दौनों चीजों को ध्यान में रख किस कम है, आंसर बताऊंगा, तो जली ते बेसिक वाला समझो, क्या कहने है कि number of success क्या, number of सबसे पहले लिखना सी को, number of success तब होगी, पहले कोश्चर में, जा number greater than 4 आएगा, जा number greater than 4 आएगा, तो, क्या है यहां पे, random variable, number greater than 4, आचा एक बास, number greater than 4, आचा एक बास, number greater than 4, दो डाई हमने, हमने थ्रो की है, दो डाई, तो number greater than 4 आजे, तो हो सकता है, दोनों पर ही, number greater than 4 आए, जब दोनों पर नाएगा, तो हम तो फेल हो गए, हम दो सक्से जीरो हो गए, हो सकता है, एक पर 5 आजा एक पर 2 आजाए, तो एक बार नमबर 4 से बढ़ा आ गया, एक बार छोटा गया, तो success एक बार मानी जाएगी, और हो सकता है, और हो सकता है, दोनों पर ही, number 5 से दो बार जी बार चलिए अच्छा अब इसका प्रवेबिलिटी डिस्ट्रीबुसर अब बड़े प्यार से समझेंगे सब्सक्राइब कब होगी जब नंबर दॉर डाइफ फॉर से कम होगा फॉर से कम होगा फॉर भी होगा लेकिन इसे नंबर चार एक दो तीन चार अवसाना हमने बन को मां फाइब नहीं लिए क्योंकि फाइब आते ही नंबर ग्रेटर दैन फॉर गया उसको नहीं लेंगे क्योंकि इसमें एक बार सक्सिस हो गए इस यह भी और यह स्टार्टिंग के इस सब चार चार आप ले लिए देखो क्यों ले ल इस तो पहला तो यह हो गया चली स्टाइब देखते हैं के दरीज़ा एक बास अक्सिस हो है या मतलब क्याओ डाइपर किसी भी एक डाइपर नमबर एक बार फॉर से बड़ा है तो एक बार में कि वह तो तो यह हो गया एक दो तीन चार पांट छे साथ आठट नौदस ग्य सोला पक्की बात है क्योंकि दोगो सिक्सक्राइब एक बास सक्षिल हुए कि नमबर एक बार है जो कि फोर से बड़ा इसमें फेलोगा सबसे एक बार है तो यह भी क्योंगा सिक्ष्टीन अपॉन थर्टी से अचा अब सुनो बहुत बच्चा भी इसकी प्रोवेबिलिटी निकालना जाएंगे सबात मैं बता भी दुगा अधर वाइस एक बड़ा सिंपल इन दोनों को एड़ करो मन से माइनस कर दो फॉर अपॉन थर्टी सिक्साजाए गा क्यों इन त पर ऐसा होगा गिरेटर देन फॉर होगा एक दो तीन चार बस इतना होंगे एक तरीका तो यह को सॉल्व करना दूसरा तरीका देखो दूसरा तरीका कि सथ अगर हम इतने आउटकम्स नहीं लिखें अब सुना कि हमारे पास जो सक्सिस है वो जीरो मदलब दो डाइए ना द डाइए दोनों पर नमबर क्या गिरेटर देन फॉर नहीं आया मदल लेस दैन फॉर आया तभी तो सक्सिस जीरो अब सुनों एक डाइप है कि उस पर नमबर बर्न टू थरी फोर चार नमबर आने की प्रावेबिलिटी क्या होती है फॉर अपॉन सिक्स और दूसरे वाले प और के ब्राबर या फोर से कम है और इस पर फाइव या सिक्सा गया तो दो इसकी प्रावर बीट तो वह ओगी फॉर अपॉन सिक्स और ऐसा आगे पीछे भी तो होगा टूसे मल्टिप्लाइब गर तो क्या पता हो सकता इस पे फाइवा सिक्साजाए इस पे नमबर दिस हो तो आंसर दो को बोजाए को फोर टूर टूर शेश्टिंग इसे कट कर ले ना अच्छा नेश कैना कि दोनों पर दोनों पर सक्से जाए मैं दोनों ही डाइपे नमबर क्या है फाइव और शिक्साज आएंगे तो क्या हो गई यह दू अपन और तू से मल्टी इस तरीके से सब्सक्राइब कर दोनों पर ही नमबर सक्से से भीयकम आया हो तो सक्से जीरो अब इसमें बच्चे पता कंफियोश कहां पर होंगे है यह की एक डाइए हो सकता है इस पर six आ गया उस पर two आ गया हो तो भी तो सक्सेज्ज हो उनकी दमाज में आगा हो सकता है इस पर वी 6 आगया हो तो सकसेज दो ऐसा वूलो कर कि आते और आपको नंबर जीरो मिलें दो क्यों मिलें थो समझों जो क्यारे एक पर शिक्स आजा तो सक्सेज माने जाएगे दो पर आजा तो भी तो मने जाएगे तो ऐसा नीजिस को दो बार करदेंगे ट्लिक सर यहां तो आपने प्रफेट दो कोई जारा दे तो भी काम चल जाए गा बारा तेरा उस जितने भी ज्यादा देगा हमारा काम चल जाएगा सेम कंडिशन इहां पर तैसा नहीं कि सट्विसमें टू कर देना कैने अट लीष्ट एक बास अधा आप पास होगे दो बास इसा या तो भी ता पास हो इक अ प्रोबीटीड दोस्क सुक्स काई आउट तरीका सबता दिया जब जीरो है कहना का मीनिगा कि सी पर भी सिक्स नहीं आया तोकले गोता निकालने की रिक्वार्मेंटी नहीं बन से माइनस कर दो तो तो 11 अपन थर्टी से साथ है बैसे फिर भी चेक कर लो कह रहे हैं कि एक वासिक्स आजाए एक बार आजाए या उससे जादे भी आ जाए तो दो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा इसमें सिक्सक्स भी लि इस डाई पर वंसे लेकर आजाए इसमें इसमें बिवन से लेकर फाइब तो पांच नमर आन एक प्राविलीटी थापन और डिजा कितना हो गया 25 अब तक यह ने एक पर आ जाए शक्स या दो पर आज़े जो एक पर जब आया होगा सिस्प्जाप्त वाद शेक्स ए और इस साय होगा दोनों को पर शक्ता यह सब एक या पॉसिवल है इसा तो एक यह बार पॉसिबल तो टैन अपन थर्टीश प्लास बन अपन थर्टीश तो यह तरीके से भी कर सकते या पर स्थिरिके से इसमोस्ट इम्पडलिम कोश्च नहीं है